Hello everyone, welcome to Champak news channel. और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Farmaani naaz से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं Farmaani naaz कौन है। Farmaani naaz ने har har sambhu गाना गाया अपनी आवाज़ में और उनका गाना हुआ रातों रात वायरल। लोगों को उनकी आवाज़ बहुत पसंद आई। इसके बाद इन्हें indianidol में भी बुलाया गया और वहाँ पे जब लोगों ने इनकी इमोशनल स्टोरी सुनी तो ये लोगों के दिलों पे छा गई। लोगों ने इनका स्ट्रगल देखा और जब इनका टैलेंट देखा तो इन्हें बहुत प्यार दिया और वहाँ से ये सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ती गई। लेकिन अभी-अभी ये कुछ कंट्रोवर्सी में फंस गई है, तो चलिए पहली कंट्रोवर्सी की बात करते हैं। Farmaani naaz ने अपने पति पर इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने बिना तलाक दिए दूसरी शादी कर ली, लेकिन रिसेंटली उनके पति ने इंटरव्यू में कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, वह मेरे पे झूठा इल्ज़ाम लगा रही है। सो आगे जानेंगे इसमें कितनी सच्चाई है। लेकिन बात करते हैं इनसे जुड़ी दूसरी कंट्रोवर्सी के बारे में। जो गाना था har har sambhu, जिसके अंदर थी अभिलिप्सा पंडा और साथ में थे जीतू शर्मा। तो जीतू शर्मा ने इन पर इल्ज़ाम लगाया है कि इन्होंने बिना क्रेडिट दिए इन्हें गाना रिलीज़ किया अपने चैनल पे। जीतू शर्मा ने लीगल एक्शन क्लेम किया इनके खिलाफ और 7 से 8 दिन में, यानी कि आज के दिन 11 अगस्त को इनका गाना YouTube से हटा दिया गया और इसके चलते वह सुर्खियों में आ गई। लेकिन चलिए आपको एक और बड़ी खबर बताते हैं Farmaani naaz से जुड़ी। Farmaani naaz के भाई ने इंटरव्यू दिया और उसमें बताया कि फरमानी को बिग बॉस सीजन 16 का ऑफर भी आया है। अब देखते हैं फरमानी वहां पे जाती है या नहीं जाती। जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा और इसी टाइप का और कंटेंट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.